हेलो स्टुदेंट वेलकम टू माइटिशन क्लासेज इस दी प्रिमाइज और प्रोग्रेस मैं सुद्धे विख बार फिट से आपका स्वागत करता हूं माइटिशन क्लासेज के यूटूब चैनल पर अपन लोग क्लास टेंथ का चैप्टर फॉस्ट एड़िक्शन एक्वेस्टर पढ़ रहे दें चैप्टर में टुार तीन पार्ट और वह वत गेह quart न लोग आज इस वीडियोन में discuss करेंगे ठीक है तो चलिए बिना टाइम अपन के कराब कि अपन लोग शुरू करते हैं अपना आज का से सर्थ तो देखिये आज का अगे का रीक्षन जो हैं डिसप्लेस्टमेंट रियेक्स हिंदी मैं इसको बोलते हैं विस्तापन अभी कि दिया अब जैसा कि नाम से ही अपन को मालूं पढ़ रहा है डिस्प्लेस्मेंट या फिर अपन के विस्तापन मतलब क्या होगा डिस्प्लेस वो कम किरिया सील को क्या कर देगा विस्तापीद कर देगा सबसे पहली चीज तो आपन के यह आती है कि यह कम किरिया सील और अधिक किरिया सील क्या होते हैं तो इसमें देखिए आपन के मैंने पास में आपके लिए क्या आपके लिए एक बना रखा हैं जिसमें देखिए आप और से नीचे जैसे जाएंगे हमेसा सप्र Animals जिसको आपन लोग बोलेंगे tkti कम होगी हमेषा तो सबसे उपर अपन का जो सबसे ज़्यादा और डियस्ती सबहि源 को बोसा होगा तो सबसे ज़्यादा अपन्का क्या हो जाएगा गोल्ड हो जाएगा आगे समझ में चलिए तो इसमें ध्यान रखना अपन के सोडियम का से बन गया है अपन का कैल्सियम माली से मैगनीशियम आलू से बन गया अब ध्यान रखना कुछ-कुछ elements की मैंने यहां पर ट्रिक नहीं डाली है विकॉस आप अपन के क्या है और भी इसमें आगे जब अपन लोग practical वाड़ा मैंने की से याटेक्तर पढ़ेंगे ऑपन के यहाँ चली तो इसके बाद मैं आपन का बहुति का डियार यादरा पड़ेगा लेड जो है अपन का पकाता और एच है जो है अपनका हाइडरोजन जो है आपन के हैसे हो जाएगा और लास्ट में अपन के क्या हो जाएगा सी यू एज और एउ इस टाइप से आप लोगों के लिए थोड़ा साथ त्रिक को ध्यान रखना ताकि आप लोग रियक्टिविटी सिरीज को क्या कर सको याद कर सको ठीक है अब रियक्टिविटी सिरीज या किल का जो भी है आपन के वह तो अपन के समझ में आगे की 20 सकरी आथा स्रैनी जो होती है अपन के इस टाइ मतलब डिस्प्लेश कर देगा उसकी जगह पर जाएगा तो यहां पर मैंने क्लियां आदी क्रीयाशी़ तत्व होगा वह कम क्रूं को क्या करते हैं हमेशा मिस्तापीर सी तो चलिए अपन लोग देखतें अपना example जो आपन के नीचे दे रहे हैं बहुत सारे example मैंने लिये हैं ठीक है जिसमें अपन का देखिए सबसे पहला इसमें A प्लस ये देखिए ये वाला reaction देखिए इसमें A प्लस B C जो इसमें देखिए बाद में अपन का B की जगए अपन का कौन आ गया अपन के A आ गया है देखिए A है अपन का पहले green वाला ठीक है इसकी जगए पर कौन आ गया अपन का A आ गया मतलब क्या हूँ अपन का क्या है विस्टाफिट कर देता है मतलब क्या कषण है पनी जगे पर ये अपन कर दिया इसने यहां से अलग कर गया तो एक लोग एक्जाम्पल से समझता है इसमें जैसे मैंने यह डियेक्शन लिया है मैगनीशियम और कॉपर सलफेड तो सबसे पहली चीज़ अपन लोग देखते हैं इसमें दो मैटल कौन कौन से हैं क्योंकि अपन के डेफिनेशन में अ कशलिए तो अपन लोग चलते हैं अपना रिय्यक्टिविटी से एंदर जाली अब देखी इसे देखते हैं और अपन लोगों को देख रहा होगा मेगनीशियम होपन का करा आधे घठ थार नमबर पर फे ताकि थार्ड नमबर पर उसके बाहल आपन लोग देखते हैं का कॉ निचे जैसे आपन लोग जाएंगे डियक्टिवीटि क्या होती हमेसा कम होती है तो अपन लोगों ने यहां पर देखा कि मेगनिशियम क्या है ज्यादा क्यों यह दीक कर देगा और उसकी जगते पे खुदा आ जाएगा तो यहां पर आगे क्या बन रहा है प्रोड़क्स के अदर CU अलग हो गया और इस magnesium को अपने का पर बेज दिया अपन के SO4 के साथ में तो magnesium sulphate बन गया इससे अपन को क्या दिखा है कि magnesium अपन का क्या है अधिक क्या फिल है किस से copper से अपन लोग एक तो CU है अपन का एक है अपन के FE टो देखी इसमें कहां का पर है अपनका CU तो यह रहा आपन के last वाल पोजिश्टन पर F कहां पर है अपन का FE देखी यह रहा फिके पकाता वाले में यहां पर ध्यांन रखना अपन को कि ज्यादा रिएक्टिव कौन सा है एक डिस्पलेश कर देता है तो अपन का यहीएगा वह बाहर डेगा बहलग चलिए एक रियक्शन और ले लेता है लोग वह पलपर और कॉपर का लिया है थिक है कि अपन लोग जानते हैं कि कपर आपका ज्यादा रियक्टिव है किससे देरफ़ क्या करेगा आपकी बार क्या करेगा इस इल्वर की जगे पे आ जाएगा, therefore reaction क्या बन जाएगे, CUNO3+, AC अपन के reaction हो जाएगी, आगए समझ में, चलिए, अब इसके बाद में आपन के यह जो दो reaction देर किये, वो है आपके लिए, तो आप लोगों को इन दोनों reactions को समझना हैं और करना है, therefore आप लोगों को इजी लिए, समझ में, आजाएगे, यह दोनों reaction आपके लिए, खुद के लिए, होमबक हैं, अब एक चीज़ अपन का यहाँ पर इसके अंदर देखिए, आप लोग, यह जो reaction अपने लिए हैं, CUSO4+, FE, FESO4+, CU, बहुत ही ज़्यदा फैमस वाली है, और बहुत ही ज़्यदा important reaction है, क्यों? क्योंकि सिदा exam के अंदर question आता है, कि जो CUSO4 जो होता है, यह जो CUSO4 मैंने लिया है, वो किस color का होता हमेशा? वो होता है हमेशा blue color का, ठीक है? अब जब आप यह blue color का हो गया अपन का, जब इसके अंदर फैरस डालते है, exam के अंदर question क्या पूचता है, यह एक तरह की activity है, कि जब अपन लोग copper sulfate के solution के अंदर iron nails डालते हैं, ठीक है, मतलब एक अपनने क्या करा? copper sulfate के solution के अंदर क्या डाल दिया, अपनने iron nails डाल दिया, तो अपन के क्या होगा, उस copper sulfate के solution का color change हो जाता है, इसका reason बताईए, तो ध्यान रखना, इस type के जब कभी question आते हैं, वहाँ पे हमेशा आपना answer क्या होता है, displacement reaction, क्या बोलेंगे वहाँ पे अपन लोग कि copper sulfate के अंदर अपन का copper है, वो ferrous से कम किरिया सीले, मतलब कम reactive है, therefore, ferrous को, sorry, copper को क्या कर देगा, ferrous, displace कर देगा, कौन करेगा, copper क्या करेगा, ferrous को, displace कर देगा, तो यह आपको समझ में आ गया होगा, चली, इसके बाद अपन लोग लेता है, अपना आगे का जो अपन के double displacement reaction, यह तो था single displacement, मतलब एक element था, वो दूसरे को क्या कर देता था, displace कर देता था, वो ही reactivity series अपने देखी थी, ठीक है, अब double displacement क्या होगा, उसमें किस ताइप से अपन की displace, मतलब element को displace करेंगे, तो वो अपन लोग देखते चली, यह है आपन का double displacement reaction, इसमें देखे, definition देखे, it is a reaction in which two different ions और group of atoms in the reaction are displaced by each other, मतलब क्या है इसके अंदर की जो अपन का reaction होगा, उस reaction के अंदर, दो अलग-अलग ion, या फिर जिसको अपन लोग पर्मानों का समू, एक दूसरे को विस्तापित कर देंगे, देखे, किस प्रकार से, it is a reaction in which two different ions और group of atoms, अब ध्यान रखना, इसके अंदर क्या होगा, group of atoms होगा, ठीक, वो क्या करेगा, एक group of atoms को, दूसरे group of atoms से क्या कर देगा, अपना, displace कर देगा, ध्यान रखना, अब देखे, पिसले वाले में अपने देखा था, single displacement के अंदर हमेशा क्या था अपन का, यहां पर क्या लिया था, salt solution, aqueous salt solution था अपन का, मतलब, aqueous salt solution का मतलब क्या जैसे, FSO4 अपन का, aqueous salt solution है, इसका, magnesium sulfate होगा, अपन का, लेकिन इसके अंदर क्या लिया अपन ने, इसके अंदर हमेशा ज्यान रखना आपन के क्या होगा, या तो ions होगे, या फिर group of atoms प्रमाणों का क्या होगा, समूख होगा, तो इसको समझने के लिए अपन लोग देखते, अपना की reaction आपन का, किस type से होगा, चलिए, इस reaction के अंदर देखिए, अपन का, मैंने लिया है, A, B को यह अपन के क्या है, मतलब, atom का, आपन के group of atom है, ठीक है, और C, D क्या है, अपन का, group of atom है, तो अब यह किस type से अपन के displace करेंगे, देखिए, A की जगए, अपन के क्या आ गया है, C, मतलब, C ने displace कर दिया, किसको, A को, ठीक है, क्योंकि, यहाँ पर, B के साथ कौन आएगा, आपके बार, B आ गया, और यहाँ से, Sam, अपन के A ने क्या कर दिया, किसको displace कर दिया, C को, मतलब, क्या है, एक दूसरे को, अगर A ने displace किया, C को, तो C वापस क्या करेगा, उसको, A को displace कर देगा, यही अपन की reaction है, इसके अंदर, reaction के अंदर क्या बताया, कि, atoms, group of atoms, in the reaction are displaced by each other, मतलब, एक दूसरे को क्या कर देंगे, वो displace कर देंगे, तो यहाँ पर अपने reaction के अंदर देखा, या हिंदी में जिसको बोलते हैं, अवक से पन, अभी किरिया भी कहते हैं अपन लोग, कौन सी अभी किरिया, अवक से पन, अभी किरिया, अब precipitation का मतलब क्या होता, सबसे पहली चीज़, तो यह समझते हैं अपन लोग, ठीक है, अब ध्यान रखना अपन गी रियेक्शं जब होगी इस रियेक्शन के अंदर की जैसे मैंने मेने अपन के ये यह शege लिया मैंने और बैरियम क्लोराइड लिया अब सोडियम सलफेट और बैरियम क्लोराइड को जब अपन लोग मिक्स अप करते हैं मिक्स अप करते हैं अपन का टोटल ही वो क्या होता अपन का उसमें मिक्स नहीं होता है ठीक है टोटली वो इसके अंदर मिक्स नहीं होगा लेकि कोई भी liquid sorry यह आपन का कोई भी salt solution等 क्या हुँख यहापन के group of items यह दूसरी के अंदर mics up नहीं होगे। तो यहापन वोगों ने क्या देखा कि अपन के स्प खिंगे वह जमावा सीज है वह अपन का क्या होता में सा पीपीटी होता है तो यहां पर अपन का जो पीपीटी बनेगा बेरियम सलपेड का वो कौन सा बनेगा बीजेए एसफोर बनने पर आगे संद में ठीक है अब लेते दूसरी रियेक्शन अपन लोग यहां पर देखिए एजी एनो थ्री एन वी यार सिल्वर नाइटरिक्ट औ अब इन दोनों को मिक्स करते हैं तो यह भी डोटलने अपन के मिकसफ नहीं होते हैं और यहां पर अपन की पीपीटी बने गी यहां लोग ऐलोग 色लर की कि सिल्वर ब्रोमाइड किbenजा जाए ला पर इसके अंदर कर आपन का सिल्वर नाइटरेट अ के अपन का इसन सिल्व पीच अदर एक दूसरे को डिस्प्लेज करते हैं अगर यहां पर अपने देखा था कि एक्जाम के अंदर अपन के ज्यादा तर नई पूछते हैं अपनको किस टाइक से पूछता है वह अपनको डेखना है अब कोई स्ट्टैंस है उसका नाम बता ही और दूसरा अपन के बोलेगा खैमिकल रियक्शन लिखे तो आपन लोग वां पे क्या लिखेंगे वह सब्सेंस कौन सा होगा सिल्वर नाइट्रेट होगा अपनका जिसको एनने वियर का साथ रियर्ट करवाएंगे यह लो कलर की पिपीट कौन सी बनेगी सिल्वर ब्रॉमाइड बनेगी और सोडियम नाइट्रेट अपनका रिमूव हो जाएगा यहां फिर दूसरे कंडिशन क्या आप दे टो ही दिस्प्लेश्मन होगा एक स्वाशू डूसा हो गयाा है अब केमिकल रियक्शाथ त्यसको है केमिकल इक्षंड पर को टाइप है अपन का exothermic and & Hugh reaction जिसको हिंदी में बोलते है उस्मा से पी और उस्मा सोसी अभी टिर्या चली अब देखते यह क्या बला सब से पहली चीज है तो exothermic का मतलब क्या होगा exothermic का मतलब अपन के देर रखा इसके अंदर की एक्जोथेरमी का मतलब अपन के है, अब कोई भी रिक्षन dHello, जिसके अदर आपनका हीट एणरजी की औरबार ripping रिलीज हो रहा है, उसको अपन लोग एक्जोथेरमी का मствен बोलेंगे, आगे संजे दिक है? और एंडोथेरमी का मतलब तो इक्षन फाल्ब के अब यहां पे question क्या हता अपन exam के अंदर बहुत ही most important question पूछता इसमें या तो अपन के पूछेगा जो अपन के photosynthesize का process होता है plants के अंदर वो किस type की reaction है exothermic या endothermic ठीक है तो ध्यान रखना अपन लोग जानते है कि photosynthesize जो होता है उसके अंदर heat की अपन को जरूरत पड़ती है plants क्या करते है heat को absorb करते है sunlight से therefore वो कौन सी reaction होगी आमेशा अपन के endothermic reaction होगी अगर अपन के plants के अंदर endothermic reaction है तो exothermic किस के अंदर होगी humans के अंदर होगी obvious है क्योंकि humans क्या करते है अपन की heat energy release करते हमेशा ज्यान रखना ठीक है चलिए तो यहां पर अपन लोग ज्यान रखना exothermic और endothermic का मतलब क्या होगा उसमा CP का मतलब तो होगा कि इसमें जो उसमा होगी वो क्या होगी बाहर निकलेगी और endothermic का मतलब होगा आपन के उसमा सोसी का मतलब होगा उसमें उर्जा या उसमा का क्या करेगा और जैसा कि मैंने बताया अपन का जो उसमा सोसी अभिकिरिया है या एंडो थेरिमिक है जिसको आपन लोग क्या बोलते हैं प्रकास अंसलेशन की अभिकिरिया के अंदर यूज होगा वो ठीक है और जो मानव प्लस लिखावा और प्लस लिखावा आगया इसका मतलब क्या होगा वो exist वह अग्जुन संगर तो यह था आपनका andothermic and exothermic अब इसमें ज्यान रखना एंदर सीधाывает information बगेरा कुछ भी इसा ज्यादा पूछता नहीं है अपन के ज्यादा इसके अदर और एक्जाम के अंदर यही पूछता है कि वाई एक वाई फोडोसेंटसाइज इस कंसिड़र्ड एज एंडोथेरमिक एंड भी हुमन फॉर्मेशन ऑफ ग्लुकोज इन हुमन बॉड़ी इस एक्जोथेरमिक मतलब यह कोशन इस टाइप से अपन का पूछ सकता है कि अपन के अभी की गियर उस्मा सोशी क्यों है या पिर मानों के अंदर गुलोज बने करें उस्मा सेपी क्यों है वगड़ा इस साइप का कोशन अपन के आ सकता है आगे समदेब के तो यह था अपन का एंडो ठेरमिक एंड एक्जो ठेरमिक अब जो आपन का है वह आपन के टूटली क्जो कि आुप स्था है कमप्लीट हो जाता है चलिए अब अपन लोग लेता है अपना चैप्टर का लास्ट तौिक जो है है अपन के क्या है रैंस इडिडिती या जिसको आपन लोग हिंदी में बोलते हैं विक्रत गंदिता अब ज्यान एक अपन का टॉपिक जो है जो आपन लोग क्यों वाला उसके अंदर discuss करेंगे क्योंकि आपन के टोपिक है वापस आपन के उसी के अंदर दे रखाई therefore क्या होगा आगे आपन को metal non metal जो चेप्टर पढ़ेंगे उसके अंदर आपन लोग discuss कर लेंगे आप लोग ऐसा मस वह सोचना कि आपन आपके सारे के सारे टॉपिक के सारे टॉपिक के लिए किये जाएंगी तो आपन लोग देखें अपना रेंसीडीटी या विक्रित गंदीटा क्या होता है इसके अंदर देखें अपन का इट इस दी प्रोसेस ऑफ स्लो ऑक्सिडेशन ऑफ और एंड फैट परजेंट इन लगे छाने की चीज दाए अपनलोग क्या करता हैεις थोड़े दिनों के लिए और भ्राइुल की बंढ़ी चीजिया फैट इसमेल वगेरा जबी होटे है हैघ्ल्ड क्या होता है कि performance क्या होता है कि की ऑईल मुढ़ी जो बी चीज अंदर इस घ्राइप का अगर सब्सक्राइब को देखने मिलेगा इसमेल वगयरा और टेस्ट ये खराब होने लगेगा तो क्या होगा वह सहीए थिख और आप और यह और इस औक्सिडेशन जो हो रहा इससे बचने के लिए अपन लोगों को क्या करना चाहिए तो उसके लिए अपन के लिए को शहाँ प dei न लोग उनको हमेशा क्या की आपन के लिए अंदर के पर जाता है आगर अगर जियादा आपन लुद Πक L के अंदर नहीं बरेंगे तो क्या होगा आपन का onc अगर जाएगा उसका अगर ऑक्षिडेशन हो गया तो क्या हो जाएगी अपनके खराब हो जाती है और हमेसा ज्यान रखना एक्जाम के अंदर सीधा कोशन पुछा जाता है कि ऊक्षिडेशन से बचाने के लिए प्रिवेंशन के लिए एर टाइड के लिए ज्मुक्त का कशनव असे लिए या फिरोकर चिपस परकेड स्फेख्पेट karş में अपनके जो गाड़ होती या चिसाती है तो हमेसा इस चीज चीछ को याद रखना वह अपनके गैस कौनसी होती ह वो होती है nitrogen gas होती है आगे सुछे सीधा को सनाता यह अब दूसरा अपन का avoiding the food material and cooked food keeping it in direct sunlight दूसरा क्या देर का कोई भी अपन के food material वगएरा जो भी है अपन के बनाये वे बोजन वगएरा हैं उनको क्या करना चाहिए अपन को डायरेक्ट सन लाइड के अंदर कभी भी नहीं रखना चाहिए उनको एवोइड करना चाहिए अब तीसरा जो देर का अपन का एंटी ऑक्सिडेन होते हैं एंटी का मतलब भी ज्यान लखना वह होता है कि एंटी का मतलब उपोजेंट उक्सिडेशन का लुगा एंटी ऑक्सिडेंट Ausdbloium तो क्या करेगा उसको कम करेगा तो यह जो अपन के antioxidant है इनका भी अपन के यूज किया जाता है ज्यान रगना BHA और BSI अब nitrogen जो है वो भी एक तरह का क्या है अपन का antioxidant ही है क्योंकि आपन लोग क्या बोल रहे हैं बई antioxidant का मतलब क्या होता जो oxidation से opposite काम करें तो nitrogen भी अपन का क्या करता है अपन का क्या कर रहा है उसको बचा रहा है मतलब और यह भी एक तरह का antioxidant ही होगा तो एक्जाम के अंदर आ जाए आपन का antioxidant तो most priority आपको nitrogen को जैनी है उसके बाद में आपको याद आता है तो BHA और BSI आई अपन को ज्यान रखना है ठीक है तो यह था आपन का क्या टॉपिक रेंसिडीटी जिसका मतलब आपन ने देख लिया कि slow oxidation of oil and fat ठीक है चलिए अब आपन ने चैप्टर के अंदर सारे के सारी discussion कर लिए ठीक है chemical reaction क्या होता है chemical equation क्या होता है उसको की साइट से अपन लोग लिख सकते हैं balance कैसे करते हैं most important topic था जो आपन के लिए ठीक है अब टाइप जो भी थे अपने सारे के सारे आपको वहां से नोट्स प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे चलिए तो अब अपन लोग मिलते अपने आगे का next जो chemistry का चैप्टर होगा acid base and salt में ठीक है तिल देन एक कर थेंक यू झाल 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 झाल